Hi everyone, welcome back to my SK YouTube channel. आज मैं आपके साथ L'Oreal Paris foundation का रिव्यू शेयर करने वाली हूँ with tissue and finger test. Friends, आप देख सकते हो पैकेजिंग ग्लास बॉटल में आती है और ये आप देख सकते हो इसका साइज़ भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये ज़रूरी होता है, साइज़ इतना है।
शेड है मेरा गोल्डन बेज।
अब इसकी प्राइस के बारे में बात कर लेते हैं। इसकी प्राइस है फोर्टीन हंड्रेड रुपीज़। फोर्टीन हंड्रेड में ये एक्चुअली मिल रहा था, बट अभी मैंने सुना है कि ट्वेल्व हंड्रेड तक ईजिली मिल जा रहा है और थर्टी एम एल आपको क्वांटिटी मिलेगी। इसकी शेल्फ लाइफ होती है टू इयर्स। टू इयर्स के लिए आप इसको आराम से यूज़ कर सकते हो। दिवाली, दशहरा, अगर कोई भी फेस्टिवल्स होना तो आपको डिस्काउंट अच्छा खासा मिल जाता है ऑनलाइन परचेज़ करने पर। और डायरेक्टली अगर आप शॉप पर परचेस शॉप पर जाकर परचेस करते हो तो आपको फोर्टीन हंड्रेड जितना एमआरपी होगा वो आपको उतने में ही दे देते हैं। सो, इसकी पैकेजिंग आप देख सकते हो कुछ, कुछ इस तरीके की होती है और यहाँ पर आपको इस तरह का कैप मिलेगा। ओपन करने के बाद कंसिस्टेंसी थोड़ा सा क्रीमी है, इसकी कंसिस्टेंसी ये आपको नज़र आ रहा होगा। एडेड फ्रेगरेंस है, इट्स नाइस. कवरेज आप देख सकते हो, इसकी कवरेज बहुत अमेजिंग कवरेज है। इसको ब्लेंड करने के लिए आप फिंगर की हेल्प भी ले सकते हो, इसको ब्लेंड करने के लिए आप ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प ले सकते हो, इसको ब्लेंड करने के लिए आप फाउंडेशन ब्रश की हेल्प भी ले सकते हो। कवरेज भी आपको अच्छे से नज़र आ गई होगी। ये देखिए, वाओ, ये देखिए इसकी कवरेज। सो, चलो अब मैं आपको अपने फेस पर इसको अप्लाई करके दिखा देती हूँ और वीडियो एंडिंग तक ज़रूर देखिएगा। मैं इस पर अपना टिश्यू पेपर टेस्ट भी आपको करके दिखाने वाली हूँ आज के वीडियो में। सो, या चलिए फेस पर अप्लाई करके देखते हैं। अप्लाई करने से मैं आपको एक बात बता दूं, यहाँ पर मुझे डार्क सर्कल्स है, तो देखते हैं कि अप्लाई करने के बाद डार्क डार्क सर्कल्स को भी हाइड करता है कि नहीं। इस फाउंडेशन को अप्लाई करने के बाद आपकी स्किन ड्राई भी नहीं लगेगी, ऑयली भी नहीं लगेगी। इस फाउंडेशन से स्किन हेल्दी लगेगी। ये फाउंडेशन घंटों बाद भी फ्रेश रहता है। इस फाउंडेशन को अप्लाई करने के बाद जब आप आईने में देखोगे या फिर सामने वाले आपको देख आपको देखते हैं तो आपकी स्किन पर ऐसा नहीं लगेगा कि आपने फाउंडेशन फाउंडेशन की एक मोटी सी लेयर लगाई हुई है। आ, और अगर इसकी लॉन्ग लास्टिंग की अगर मैं बात करूं तो सात से आठ घंटे तक ये परफेक्टली स्टे करता है। ये फाउंडेशन मैंने यूज़ करने के बाद ही आपके साथ इसका रिव्यू शेयर कर रही हूँ। ऐसा नहीं है कि मैंने मार्केट से इसको परचेज़ किया और लाते ही आपके सामने मैं आ, लाते ही मैं ओपन करके करते ही आपके साथ इसका रिव्यू एंड Demo शेयर कर रही हूँ। ऐसा नहीं है, इसको मैंने ख़रीद कर बहुत टाइम हो चुका है, मैं इसको बहुत टाइम से यूज़ कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा अमेजिंग फाउंडेशन है, परफेक्ट है ऑल स्किन टाइप्स के लिए। फाउंडेशन फाउंडेशन अप्लाई करने के बाद आप देख सकते हो कवरेज इसकी देख सकते हो कितनी अमेजिंग इसकी कवरेज है। फ्रेंड्स, मुझे पर्सनली ये फाउंडेशन बहुत पसंद है और ये बहुत ज़्यादा लाइट वेट होता है। फाइनल रिज़ल्ट आप देख सकते हो यहाँ पर। और हाँ, आपको पाउडर से सेट करना ज़रूरी होता है, चाहे आप कोई भी फाउंडेशन अप्लाई करो। ये आप देख सकते हो मेरे डार्क सर्कल्स को भी इसने हाइड कर दिया है। बहुत ज़्यादा फिनिश लग रहा है, फिनिश लुक लग रहा है मेरे फेस का। सो, चलिए टिश्यू टेस्ट करके देखते हैं।
ये मैंने यहाँ पर टिश्यू ले लिया। आप गौर से देखिएगा, मैंने कैमरा ऑफ ऑन कुछ भी नहीं किया है। मैं अपने फेस को अच्छे से प्रेस कर रही हूँ, अच्छे से पुश कर रही हूँ। ये आप देख सकते हो। ओ माय गॉड, फिर से मैं आपको टेस्ट करके दिखा रही हूँ बिना कैमरा ऑफ किए। ये आप देख सकते हो मैं इसको अच्छे से आगे पीछे तक अच्छे से प्रेस कर रही हूँ टिश्यू को। ये आप देख सकते हो, मैंने आपको दिखाने की कोशिश की है। इतना मैं प्रूफ क्यों दिखा रही हूँ? <laughs> ब्रांड मेरा नहीं है बट व्यूवर्स मेरे ज़रूर हैं। जी हाँ गाइस, ब्रांड मेरा नहीं है जो कि मैं आपको इतना प्रूफ दिखा रही हूँ, बट व्यूवर्स सब्सक्राइबर्स मेरे ज़रूर हैं। सो आपके लिए इतना तो मैं कर ही सकती हूँ। ओ माय गॉड, ये आप देख सकते हो ट्रांसफ़र प्रूफ फाउंडेशन है। यहाँ पर हम फिंगर टेस्ट भी करके देख लेते हैं। ये आप देख सकते हो फिंगर को भी मैंने अच्छे से पुश किया। इसके बाद आप देख सकते हो फिंगर पर भी कोई फाउंडेशन। सो या ये था मेरा फाउंडेशन का रिव्यू। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो like, share and subscribe. Till then bye bye.